हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the new video. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक मज़ेदार रेसिपी लेके। तो आज हम बनाने वाले हैं LEBANESE KABAB. जी हाँ, ये वही मज़ेदार कबाब है जिसमें हम डेट्स भी ऐड करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक किलो आलू। ये हमने आलू बॉईल कर लिए हैं। यहाँ हमने बीफ ली है जिसकी हमने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली, उसको भी हमने बॉईल कर लिया है। एक कप नूडल्स, ये भी हमने बॉईल कर ली। ये स्पैगेटी वाली नूडल्स हैं जो हम चाउमीन वगैरह में यूज़ करते हैं। बारह हरी मिर्च ले ली है हमने छोटी, one teaspoon salt, half teaspoon black pepper यानी कि काली मिर्च, वन टीस्पून क्रश पेपर यानी कि कुटी हुई मिर्च, one tablespoon soya sauce, six garlic cloves यानी कि छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा। अब हम एक बाउल में आलू को इस तरीके से मैश कर लेंगे। अच्छी तरीके से सॉफ्ट सॉफ्ट हमें मैश करना है। फिर हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। इसके बाद ये इस रेसिपी की ख़ास बात ये है कि हमें इसमें फ्रेश जिंजर गार्लिक का पेस्ट चाहिए होता है, तो हम इसको अच्छी तरीके से कूट लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। और इसी के साथ साथ हरी मिर्चों को भी इसी तरीके से कूट के पेस्ट बनाएंगे। ये हमारा सारा सामान है। अब हम एक एक करके इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले बोटियाँ, जिसका हमने इस तरीके से चूरा कर लिया। फिर इसमें spaghetti, ginger garlic paste, green chilli paste और सोया सॉस, कुटी हुई मिर्च है, काली मिर्च, ये सोया सॉस है। इसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अभी से इतने मज़े के लग रहे हैं तो रेडी होके क्या ही मज़ा देंगे। तो चलिए हम इसको आगे देखते हैं। इसमें हमने हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड किया है इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए। अब हम यहाँ पर एक अंडा ले लेंगे जिसको अच्छी तरीके से फेंट लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे।
अब हम इसको मिक्स करने के बाद इसके कबाब बना लेंगे, कोई भी साइज़ के। यहाँ पे हम नॉर्मल साइज़ के बना रहे हैं, आप अपनी मर्ज़ी के साइज़ के बना सकते हैं। इसी तरीके से हमने सारे कबाब रेडी कर लिए। अब हम जाते हैं रायते की तरफ। इसके साथ हमें कोई सॉस तो चाहिए होगी, तो चलिए हम रायता बनाते हैं। रायते के लिए हमें चाहिए एक खीरा, तीन हरी मिर्चें, चार लहसुन की कलियाँ, half teaspoon black salt, half teaspoon white salt यानी कि नॉर्मल जो सॉल्ट होता है वो, एक गठी धनिया की, एक गठी पुदीना की और 150 ग्राम कर्ड यानी कि एक बाल के जितनी दही। तो अब दही को हटाकर बाकी इन सब चीज़ों को हम ग्राइंडर में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा ज़ीरा भी ऐड करेंगे, तकरीबन हाफ टी स्पून जितना हमने ज़ीरा ऐड करना है और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। ये देखें यहाँ पेस्ट रेडी हो चुका है। हम इसी में अब दही ऐड करेंगे और यहाँ देखें ये हमारा रायता रेडी हो गया। अब हम जाते हैं कबाब की तरफ। तो कबाब को अब हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा ऑयल डालकर। यहाँ हमने टू से थ्री टेबल स्पून जितना ऑयल लिया है। ऑयल के गर्म होने के साथ ही हम इसमें कबाब ऐड कर देंगे। जैसे नॉर्मली कबाब को फ्राई करते हैं वैसे हम कबाब सारे फ्राई कर लेंगे। तो अगर आप चैनल में न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ मिलती रहें। क्या हमारे कबाब एक साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको टर्न कर लेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए। ये रेडी हो चुके हैं, हम इसको सर्व करेंगे। यहाँ देखें ये हमारे मज़ेदार से और इजी कबाब रेडी हो चुके हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।